करम का फल है वो सबसों भुगतना पड़ेगा चाहे राजी भुगतों चाहे वेराजी भुगतों को करम का फल तो आप हम सभी को भुगतना है एक वार बात है एक वार की बात है कि बताया जाता है कि एक ब्रामन थे वो ग्रामन रोज गाओं में विक्सा लेने जाते थे तो वो ग्रामन रोज विक्सा लेने जाते तो एक दिन वो विक्सा लेने जा रहे थे एक कुता आया उनके सामने कुता आते ही वो जोर जोर से बुशने लगा वह वह करने लगा तो उन्हों ने संतों ने बोला ये कुटा बोल गिया अब मुझे विक्षा नहीं मिलेगी ऐसा भाव रखे गए तो उनको विक्षा मिली नहीं ऐसे भूके रहना है पड़ा उनको और दूसरे दिन जब वो संत फिर भिक्षा लेने गए तो वो ही कुटा सामने आके भूब भूब करने लगा उनके सामने तो उन ब्राह्मन देवता ने एक पत्तर उठाया और कुटे के सिर पे दे मारी दम और कुटे का सिर भट गया माराज ब्राह्मन विक्षा लेने गया उस दिन भी ब्राह्मन को विक्षा नहीं मिली अब क्या हुआ कुटा गया वगवान लक्ष्मी पती नारायन के पास में वगवान के दर्बार में और वगवान के दर्बार में जाके खड़ा हो गया ओ लो लुवान होरा सिर फटा हुआ उनका बगवान के दर्बार में खड़े होके गुते ने बगवान से अर्दास करी है परमपिता परमात्मा मैं आपका गुता आपने मुझे बनाया मैं बड़े भाव के साथ मैं आपको याद करता था मेरा नित्य नियम था आपको मेरी आवाज में जैसी आपने मुझे आवाज दी उस आवाज में आपको मुँ उचा करके भगवान आपको याद करता था एक ब्रामन दुष्ट ब्रामन ने मेरा सिर्फ वोड़ दिया इसका न्याओ कीजिए ब्रामन ने मेरा सिर भोड़ दिया उसका आप न्याव किये जिये बुलाया वगवान ने ब्रामन को अपने दरवार में और ब्रामन से बोला क्यों रे दुश्ट ब्रामन तुने इस कुटे का सिर क्यों भोड़ दिया तुम्हारा इस कुटे ने कुछ आहित नहीं किया तुने इसका सिंख्यू फोड़ा तो ब्रामन ने बोला है बगवान मुझे ख्षमा करो पर जब मैं बिक्षा लेने गया तो ये कुटा बहु बहु कर रहा है उस दिन मुझे बिक्षा नहीं मिली तो बगवान ने वो कुटा खड़ा ता कुटे ने बोला जिस दिन तुने मेरा सिर फोड़ा उस दिन तेरको विक्षा मिल गई थी क्या उस दिन भी मुझे विक्षा नहीं मिली तो खुटे ने बगवान से कहा बगवान इसको दंड दीजिए क्या इसको ब्रामन को दंड दीजिए तो बगवान ब्रामन ने बोला कि ब्रामन दंड के लाइक नहीं होते हैं सरीर का दंड इसको नहीं दिया जा सकता कोई ऐसा दंड बताओ दूसरा दंड पाकी ब्रामन सरीर से दंड के लायक नहीं है ब्रामन को सरीर का दंड नहीं दिया जा सकता तो कुते ने बोला माराज मंजूर है इसको सरीर का दंड नहीं देंगे ऐसा कोई दंद नहीं देंगे तो बगवान ने बोला ऐसा कोई दंद विदान है तो तुम बताओ जरूर इसको दंद देंगे अब वाँ पे सब देवी देवता आगए सब रिशीमूनी आगए कि भéis ऐसा कोई दंद भी होता है जो शरीर से दंड नहीं लगे शरीर से दंड नहीं दिया जाए ऐसा कुता क्या बोल देगा सब सुनने पदार गे माराज तो कुते ने क्या बोला बड़े भाव के साथ में सुनना वगवान कि सरीर का दंड इसको दो चाए मत दो पर मैंने आपको पुकारा है, मैंने जिता आपको याद किया, इते ब्रामन ने भी याद नहीं किया है, तो मेरी आपको एक ही अर्दास है कि वगवान, जो ये ब्रामन है, इस ब्रामन को चित्रकूट में एक आश्रम था, क्या, कालिमगिरी मठ का मेंध बना दो, कालिमगिरी मठ है जो बहुत बड़ा मठ है, आर्द के सीच से बहुत ही तगड़ा मठ है वहाँ का, चित्रकूर्द में जाओ तो कालिमगीरी परवत आता गी नहीं आता उसका स्वामी बना दो मठ का स्वामी बना दो सब देवी देवतारी सीमुनी बोले ये कौन सा दंड है अरे भई मेंत बना दिया मठ का स्वामी बना दिया कोई दंड तोड़ी यह तो आशिरवाद मिली गया इस ब्राह्मन को ब्राह्मन बड़ा कुछ भगवा ब्राह्मन बोले अरे मुझे पता होता तो दो दिन इन पहले ही मैं इसका सिर्फ वोड़ देता अरे भाई इसका सिर्फ वोड़ने से मेंध बनते हैं मठ का अधिकारी बनते हैं तो मैं तो पहले ही भोड़ देता था आप ऐसा मत कर देना कभी कि कुट्टों का सिर्पोड़ने से मेंध मनते हैं तो एक दू काम भी भोड़िया हैं कल आते समय यहां का मेंध मन जाए तो भगवान हुआ किया तो भगवान और देवतों के बीच में संसे था कि हे स्वानराज आपने जो इनको दंड दिया है वो दंड का है वो तो आपने आस्रिवात दिया है कि दंड दिया है तो कुट्टे ने बोला महराज मैंने इसको दंड दिया है दंड कैसे दिया तो गुते ने वड़ी अच्छी सुन्दर बात बोली वगवान वड़े प्रेम से आफ सुनना गुते ने बोला कि माराज मैं भी एक कालिंजर का मेंद था पुरुजनम मैं मैं भी कालिंजरी मठ का मेंद था एकवार का समय था कि भगवान एक भगत आया और रुता बड़ा गी लेकिया गी गी का पातत बोले कि जोत करना और भगवान के चडाना तो उस घी को मैंने भगवान को चडाया भगवान को अरपण कर दिया पर मेरे नाकुनों में उस घी का कुछ लेश मात्र अंस रह गिया था और अंस रहने से फिर मैंने वो रोटी चूर के भोजन किया था वो ही घी है जो मेरे भोजन में आ गिया और मैंने वो भगवान का दिया हुआ अंस भगवान के अरपन करना चाहिए वो मेरे पेट में चला गिया तो भगवान मुझे यहां कुत्ता बनना पड़ा और सोचो यह ब्रामन है जो किता लालती है अपने हित के लिए अपने स्वार्थ के लिए सब कुछ कर सकता है तो यह वहां जाएगा तो संतों का बाका खा जाएगा देवताओं के बाका खा जाएगा गाईयों के बाग का है वो भी खा जाएगा तब वगवान मुझे तो केवल आपके बाग का थोड़ा सा रह गिया था वो भी मुझे कुत्ता बनना पड़ा और ये ब्रामन बनेगा तो क्या-क्या नाना प्रकार का खा जाएगा सारा तो इसको क्या जून भुगतनी पड़ेगी ये खुदी जानेगा तो वगवान कभी भी आप याद रखना किसी के भाग की रोटी हमें नहीं खाना चाहिए कोई प्रकार का जिसे हम जिसे समर्पत कर दिया सुपूर्ट कर दिया हो भाग का हमें कभी नहीं खाना चाहिए याद रखना ये बात किसी के भाग की हमें कभी नहीं खानी चाहिए भगवान